बच्चो आपने वो स्प्रिंग वाली कार देखी है जिससे छोटे छोटे बच्चे खेलते हैं जब हम उस कार को पीछे की और खीचते हैं तो वो आगे की और बढ़ती है उस कार में स्प्रिंग लगा होता है जब उसको पीछे की और खीचते हैं तो वो स्प्रिंग एठ जात जाती है कि यदि हम in spring में एक बॉल रखें और spring को जोर से दबाएं उसके बादить spring को छोड़ते हैं तो उसमे रखी वुचक जाती है कि जब हम spring को डबाते हैं कि तो उसके विन्यास में परिवर्तन करते हैं यह यूंद कहें कि उस स्प्रिंग के स्थिती में परिवर्तन कर देते हैं और उसके बाद उस पे रखी बॉल को देखें तो अपने अप उचक जाती है मतलब स्प्रिंग को जब हमने दबाया तो उसमें ऊर्जय आ गई और उसी के कारण वह बॉल भी उचक गई मतलब बॉल को फेकने का काम किया उस कि चैनल अब वी-शेड की आकृति होती है जिसमें इसके पकड़ के उसमें लगे double को खीचते फिसमें पत्थर लगाते हैं और जब उस रबर और चोड़ते हैं तो पत्थर ऊपर की ओर जाता है और जहां आम फले हैं वहाँ पर लगता है और उसकी सहायता से आम को तोड़ सकते हैं तो गुलेल में रबर को खीचने पर मतलब रबर की स्थिती में परिवर्तन कि हम उसके विन्यास में परिवर्तन किये उसकी कारण उस पत्थर के फेकाने का काम हुआ तो यहां हम देख रहे हैं कि जब किसी वस्तु के विन्यास में परिवर्तन करते हैं उसकी स्थिती में परिवर्तन करते हैं उस समय भी कार्य होता है और किसी वस्तु में उसकी स्थिती या विन्यास के कारण जो उसमें उर्जा नहीं होती है उस उर्जा को हम स्थिती आहे पर देख़ें कि ज़र्ना जितना ही उंचा होता है आप उसके नीचे आसानी से खड़े नहीं हो सकते कि पानी में बहुत ज़्यादा वेग होता है जिसके आप उस पानी को एंजोई नी कर पाते आपको उसका बल के उसके बल का प्रभाव महसूस होता है लेकिन जहरना कम उचाई पर हो तो उसमें आप आसानी से उसका मजा लेने पहुच जाते हैं तो जब इस पानी को हम उपर ले जा रहे हैं यह वो पानी जो उपर में स्थित है उसमें भी उर्जा है उसी के कारण तो काम हो रहा है इसका मतलब जब वस्तु की स्थिती में परिवर्तन पृत्वी की सता के सापेक्ष भी किया जाए तो उसमें भी उर्जा आ जाती है और इसी उर्जा को हम गृत्वी स्थिती जूर्जा के नाम से जानते हैं वैसे हम जब प्रिद्वी की सता से उसकी उचाई को ही नोट करते हैं या प्रित्वी की सता से उसकी उचाई के संदर्म में ही बात करते हैं लेकिन हम पर्टिकुलरली पृत्वी की सता से उचाई के बारे में बात करें, तो इसे हम एक पर्टिकुलर नाम से जानते हैं, इसे हम गृत्वी स्थिती जूर्जा, यह ग्रैविटेशनल पोटेंशल एनरजी कहते हैं, इस ग्रैविटेशनल पोटेंशल एनरजी का सूत्र निकालते ह कार ये बराबर होता है बल इंटो विस्थापन अब किसी वस्तु को आप जमीन की सता से उठा कर उपर ले जा रहे हैं यानि आपको उतना बल लगाना है जितना उसका भार हो और उसके विपरत दिशा में लगाना है क्योंकि भार हमेशा प्रित्वी की सता की और ही काम करता है प्रित्वी की केंद्र की और ही काम करता है और इसको आपको उपर उठाना है तो उतना बल नियूनितम लगाना होगा जितना की उसका भार है और उसके विपरत दिशा में लगाना होगा तो जब यहाँ पर आप उसको ऊपर उठाने का कारे कर रहे हैं तो बल बराबर हो जाएगा M G यानि कि जितना उसका भार है उतना नियूनितम बल तो अपर लगा नहीं होगा आप उसको ऊपर ले जा रहे हैं तो यहाँ वस्तु का विस्थापन उसके द्वारा पहुची गई उचाई ही होगी इसलिए विस्थापन के जगा H लिखेंगे तो यह डबलू बराबर हो जाएगा M G H और यह कारी ही उस वस्तु में उसकी गृत्वी स्थितीज उर्जा के रूप में निहित होगा तो गृत्वी स्थितीज उर्जा का फॉर्मूला होता है M G H यहाँ से हम देखें तो गृत्वी स्थितीज उर्जा का मान निर्भर करता है वस्तु के द्रविमान पर गृत्वी त्वरण पर और पृत्वी की सता से उसकी उचाई पर अब इसके अधार पर मुझे आप एक प्रश्मक्का उत्तर दीजे मान लीजे मैंने सजाने के लिए घर में एक सोपीस लाया है और उसके लिए मैंने स्टैंड बनाया है जो की आयताकार अब इस आयताकार स्टैंड की जो लंबाई थी वो 2H है और इसकी चोड़ाई H है यानि कि जो लंबाई है इसकी चोड़ाई की दुगनी है अब मैं इसे एक जगे पर रखना चाहते हूं एक बार मैंने इस आयताकार स्टैंड को इस प्रकार छेतीज रखा और इसकी उपर पॉट को सजा दिया और एक बार मैंने इसे उर्धवा धर रगा और इसकी उपर शोपीस को सजा दिया अब बताई दोनों ही स्थिती में किस में इस सोपीश की गृत्वी स्थितीज उर्जा अधिक होगी। हम सोच रहे होंगे यदि कि ये तो एक ही स्टैंड है वही पॉट वही स्टैंड तो गृत्वी स्थितीज उर्जा में क्यों परिवर्तन हो। लेकिन गृत्वी स्थितीज उर्जा का मान पृत्वी की सता से उचाई पर निर्भर करता है यदि हम इसको 36 रखे थे तो हम देख रहते कि पृत्वी की सता से इसकी उचाई H होगी और जब इसको उर्धवादर रखेंगे तो पृत्वी की सता से इसकी उचाई 2H है तो इस क में तो चलो बच्चो इसी प्रकार हम कुछ और निमेरिकल कोश्चन सॉल्व करते हैं गुरुत्वी स्थिती जूर्जब पर अधारित पचास किलोग्राम द्रव्यमान की एक वस्थू को प्रित्वी से आठ मीटर की उचाई तक उठाया गया है इस वस्थू में विद्यमान ओर्जा का परिकलन करें यहां जी बराबर 9.8 मीटर पर सेकंड स्क्वाइर है प्रश्ण अनुसार दिया गया है वस्थू का द्रव्यमान M बराबर 50 के जी विस्थापन यानि की उचाई बराबर 8 मीटर गुरुत्वी त्वरंट जी का मान 9.8 मीटर पर सेक्ल स्क्वाइर और गुरुत्वी स्थितीज उर्जा के सूत्र अनुसार इस्थितीज उर्जा होगी MGH यहां सारे मान लिखतेते हैं तो यह हो जाएगा 50 into 9.8 into 8 इसे गुणाव करने पर हमें मिलेगा 3920 जूल और यही स्थितीज उर्जा होगी अगला प्रश्ण पांच किलोग्राम द्रव्यमान की वस्तु प्रित्वी से एक निश्चित उचाई पर स्थित है यदि वस्तु के स्थितीज उर्जा 400 जूल है तो वस्तु की प्रित्वी के सापेक्ष उचाई ग्याद करें यहां जी का मान 9.8 मीटर पर सेकेंड स्क्वा है वस्तु का द्रव्यमान M बराबर 5 की जी है विस्तापन यानि की उचाई H बराबर यह में ग्याद करना है वस्तु के स्थितीज उर्जा MGH बराबर होती है 400 जूल गुरुत्वी त्वरण G कमा 9.8 मीटर पर सेकेंड स्क्वार है अब जो वस्तु की गुरुत्वी स्थित पर रख देते हैं तो योगा 5 इंटू 9.8 इंटू H इकवल टू 400 और H बराबर होगा 400 अपन 49 और सॉल्फ करने पर H इकवल टू 8.16 मीटर तो वस्तु 8.16 मीटर उचाई पर स्थित होगी बच्चो उर्जा संग्रक्षण की नियम से हमने जाना था कि उर्जा ना तो उत्पन ने की जा सकती है और नहीं नश्ट की जा सकती है उर्जा केवल एक रूप से दूसरे रूप में रूपांत्रित होती है यहाँ पर हम यांत्रिक उर्जा संग्रक्षण का नियम देखते हैं यांत्रिक उर्जा दो प्रकार की होती है गती जूर्जा और स्थिती जूर्जा तो यांत्रिक उर्जा संग्रक्षण के नियम से गती जूर्जा स्थिती जूर्जा में और स्थिती जूर्जा गती जू गतीज उर्जा और स्थितीज उर्जा का कुल योग हमेशा नियत होता है वो यांतरिक उर्जा के बराबर ही होगा किसी स्थिती में हम देखें तो स्थितीज उर्जा दिखोगी कहीं देखें गतीज उर्जा दिखोगी लेकिन जब दोनों का योग करें हम तो वो एक नियत र पृत्वी की सत्ह से उठाकर ऊपर ले जाते है, एच उचाई तक हम इसको पृत्वी की सत्ह से उठाकर O == पर ले जा रहे हैं, मतब जो कार्य किया गया है वो स्वस्तू में इसकी गृत्वी स्थितीजृति उर्जा के रूप में नहित होगी, संचित हो जाएगी और गुरुत्वी स्थितीज उर्जा का फॉर्मिला होता है MGH तो इस पोजिशन पर हाइस्ट पोजिशन पर उचाई पर इस वस्तु की पोटेंशल एनर्जी अधिक्तम होगी यह वस्तु इस उचाई पर स्थिर है यहाँ पर इसका कोई वेग नहीं है तो यहाँ पर इसकी काइनेटिक एनर्जी जीरो होगी लेकिन यदि इस वस्तू को अब छोड़ा जाए तो वस्तू अब नीचे क्यों राएगी? जब नीचे क्यों राएगी तो उसका वेग बढ़ेगा वेग बढ़ेगा मतलब उस वस्तू में अब गतीज ओर्जा बढ़ने लगेगी तो ये उर्जा कहीं से उत्पान्य नहीं होगी जो potential energy थी इसकी स्थितीज उर्जा वही धीरे धीरे गतीज उर्जा की रूप में परिवर्तित होगी और जैसे ये वस्तू पृत्वी की सता को टच करने वाला होगा इसका वेग अधिक्तम होगा ये यूँ कहे इस वस्तू की गतीज उर्जा अधिक्तम हो जाएगी और जैसे ये पृत्वी की सता को टच करता है इसकी पृत्वी की सता से उर्चाई 0 हो जाएगी और यूँ कहे तो इसकी गृत्वी स्थितीज उर्जा यानि potential energy शून्य हो जाएगी तो ऐसी स्थिती में जहां ये पृत्वी की सत्ता को टच करने वाला है वहाँ पे इसकी गतीज उर्जा अधिक्तम होगी जिसे हम half mv square से दर्शाएंगे और इसकी potential energy स्थितीज उर्जा 0 होगी तो अब दोनों स्थितियों को compare करें सबसे उपर में potential energy अधिक्तम थी kinetic energy 0 थी जब वो नीचे आगी ना उसमें kinetic energy अधिक्तम थी और potential energy 0 थी यानि कि उपर रखे वस्तु की जो potential energy थी स्थितीज उर्जा थी वो kinetic energy के रूप में change हो गए और किसी भी स्थिती में इनके बीच में देखें तो kinetic energy और potential energy का योग नियती होगा ये कोल यांतरिक उर्जा के बराबर ही होगा इसे यांतरिक energy के संग्रक्षन का हम लोग अनुप्रियोग खेलों में भी करते हैं यदि आपको लंबी कूद कूदने को कहा जाएं लॉंग जंप तो हम सीधे खड़े खड़े नहीं कूदते हैं क्योंकि यदि हम सीधे खड़े होकर कूदेंगे तो हम ज्यादा दूर नहीं कूद पाते हैं तो हम क्या करते हैं दौड कर आते हैं और जो line रतीव वहां पर रुखने की कोशिश करते हैं के बाद हम जंप लगाते हैं तो जब हम दौड के आते हैं मतला हमारा वेग बढ़ जाता है उस समय हमारे पास होती है गतीज उर्जा और जब हम उस लाइन तक पहुचते और उसके बाद कूते हैं तो हमारी गतीज उर्जा हमारी स्थिती में परिवर्तन कर देती है इसे तो ज़दा दूर से दउड़ के आएंगे, तो ज़दा दूर कुद पाएंगे. उँची कुद पे आशी होता है, आप दौढ़ कर आते हैं, और उसके बाद आप छलंग लगाने की कोशिश करते हैं. तो जब दौढ़ के आते हैं, तो अधिक उपर तक छलंग लगा सकते हैं एक्चुली वो जब तेजी से भागते हुए आता है तो उसमें होती है गतीज उर्जा और इसलिए उसके सामने दिवार उसके सामने माइने नहीं रख पाती और वो उस दिवार को भी छलंग लगा लेता है क्योंकि उसकी गतीज उर्जा पोटेंशल एनर्जी के रूप में चेंज हो जाती है लेकिन साधरन तोर पर यदि हम ऐसी उची दिवारों को देखे तो हम उसमें से छलंग लगाने की कभी भी नहीं सुचेंगे ऐसे ही आपने देखा होगा बच्चो स्विंग पूल में जब उपर से कोई स्विंगर डाई मारता है तो आप देखेंगे वो जितनी हाइट में खड़ा रता है उतनी ही गती करते हुए वो पानी के नीचे चला जाता है क्योंकि यदि वो हाइट में खड़ा है मतलब उसकी पोटेंशल एनरजी अधिक होगी और जब वो डाई मारता है तो उसकी पोटेंशल एनरजी उसकी गतीज उरजा में कानेटिक एनरजी के रूप में कनवर्ट होने लगती है इसलिए वो उतने ही तेजी से पानी को चीरता हुआ अंदर के और चला जाता है तो ऐसे ही आपके आजपास कानेटिक एनरजी से potential energy के conversion में potential से कानेटिक एनरजी के conversion में धेर सारे उधारण होंगे जरने से पानी का गिरना भी तो potential energy का kinetic energy में बदलना है इसलिए तो मैंने आपको कहा था कि जर्ना अगर बहुत अधिक उचाई में होगा तो उसकी नीचे खड़े होकर उसको एंजोई करना हमारे लिए पॉसिबल नहीं होता क्योंकि उसकी पोटेंशल एनरजी अधिक होती है जब वो कानेटिक एनरजी में चेंज होती है यानि कि पानी को वेग मिलता है तो उस वेग का प्रभाव बहुत ज़्यादा होता है जिसको हम सहन नहीं कर पाते हैं अब बच्चों हम कारी से जुड़े अगले कॉंसेप्ट के बारे में चर्चा करेंगे जिसे हम शक्ती के नाम से जानते हैं शक्ती जिसे इंगलिश में हम पावर कहते हैं कारी करने की दर को शक्ती कहा जाता है जहां दर शब्द आता है इसका मतलब वहाँ पर समय का महत्व है तो हम सूत्र अनुसार देखे तो शक्ती बराबर होता है कारी बटे समय यानि कि power is equal to work upon time और हम लिखते P बराबर W upon T और यहां से हम शक्ती का मातरक देखें तो कार्य का मातरक होते है joule और समय का मातरक होते है second तो शक्ती का मातरक होगा joule प्रती second और joule प्रती second को नया नाम दिया जाता है इसे हम what कहते हैं किसी वस्तू द्वारा यदि एक सेकंड में एक जूल कार ये होता है तो उस वस्तू की शक्ती एक what कहलाती है बच्चों जब आप बल्ब खरिदने जाते हैं और दुकानदर से कहते हैं हमें बल्ब चाहिए तो ज़रूर वो आपसे सवाल करता होगा कितने what का कितने what का मतलब वो उस बल्ब की विद्दू शक्ती के बार में पूछना चाहता है आपको कितनी विद्दू शक्ती वाला बल्ब चाहिए उसका ये प्रश्न होता है अब 20, 40, 60 जितने what का मांगते हैं फिर आपको उसके अधार पर वो बल्ब लेता है तो वाट शब्द विद्दू शक्ती के लिए पर इस्तमाल होता है एक्चुली शक्ती जहां पर भी इस्तमाल होगी उसके लिए हम वाट शब्द का प्रयोग कर सकते हैं वैसे बल्ब की विद्दू शक्ती कम होती है इसलिए हम वाट शब्द का स्तमाल करते हैं लेकिन बड़े उपकरणों के लिए जिनकी विद्दू शक्ती अधिक होती है हम किलो वाट का भी स्तमाल करते हैं एक किलो वाट बराबर होता है हजार वाट और heavy up current यदी हमले जो बिजली से चलते हैं जैसे कि आप पानी को नीचे से उपर चढ़ाने के लिए टंकी तक ले जाने के लिए motor का स्तमाल करते हैं जब आप motor खरिदने जाएंगे तो आप motor का watt में नहीं मांगते हैं उस समय आप दूसरे मातर का स्तमाल करते हैं आप HP में motor को मांगते हैं तो HP भी विद्दूशक्ति को ही बताती है HP यानि कि होर्स पावर अश्वशक्ति ये शक्ति का बड़ा मातरक है हम जानते हैं कि घोडों की शक्ति बहुत जादा होती है इसलिए शक्ति के बड़े मातरक की रूप में हम अश्वशक्ति का स्तमाल करते हैं एक अश्वशक्ति बराबर होता है 746 Watt यानि कि ये Watt की तुल्ला में एक बड़ा मातरक है किसी वस्तू, किसी मशीन, ये उपकरन द्वारा कारिय करने में कितनी ऊर्जा व्य हो रही है वो निर्भर करती है उसकी शक्ति पर और कितने देर तक उपकरन कारिय कर रहा है यानि कि समय पर और जैसे कि हम सूत्र जानते हैं पावर बराबर होता है W upon T तो W बराबर होगा P into T और W O, यानि कि कारिय और कार ये करने की चमता को हम उर्जा कहते हैं तो यहांपर हम लिख सकते हैं उर्जा ब़राबर होता है P into T तो यहां से हम उर्जा के लिए मात्रक लिखें तो यह होगा What into Second पर जब हम उर्जा के बड़े मात्रक की बात करें तो What के स्थान पर Kilo Watt लिख देते हैं और सेकेंड के स्थान पर हम घंटे ले लेते हैं तो उर्जा का बड़ा मात्रक किलो वाट घंटा भी होता है यदि यहाँ पर मैं एक ऐसा उपकरण लूँ जिसकी शक्ती एक किलो वाट है और वो एक घंटे तक उपयोग में लाई जारी है तो उससे वै होने वाली उर्जा एक किलो वाट घंटा होगी इस प्रकार हम एक किलो वाट घंटा की परिभाशा दे सकते हैं एक किलो वाट घंटा किसी भी उपकरण से वै होने वाली उर्जा की मात्रा है जिस उपकरण की शक्ती एक किलो वाट हो और वो एक घंटे तक उपयोग में लाई जा सके आपके घरों में जो बिजली का बिल आता है वो विद्दूत उर्जा की वै को दर्शाता है आपने यदि बिजली का बिल देखा होगा तो उसमें जो वै होता है वो यूनिट्स की रूप में दिया जाता है कितना यूनिट आपने कंजियूम किया 20 यूनिट, 40 यूनिट, 200 यूनिट जितना आपने कंजियूम किया तो यह जो यूनिट है यह विद्दूत उर्जा का ही मातरक है और यह जो यूनिट है वो एक्चुली किलो वाट घंटा का ही एक रूप है एक यूनिट बराबर होता एक किलोवाट घंटा तो आप जब भी अपने बिजली के बिल में यूनिट देखें तो आप ये समझ जाईए कि आपने उतनी विद्दूत ओर्जा की खपत की हैं अब ओर्जा को तो हम जूल में नापते हैं ये किलोवाट घंटा उसका नया मातरक आ गया ये किलोवाट और जूल में क्या सम्बन्द है हम जानते हैं जूल पराबर होता है वाट इन्टी कि अब एक क्योवाट घंटा ये किटना होगा हम कलोवाट को अ मॉल्मा करेंगे किक क्लोवाट मतलब 1000 वाट तो यहाँ पर 1000 वाट लिखेंगे घंटे को सेकंड में चेंज करना है एक घंटे में 60 मिनट होते हैं और एक मिनट में 60 सेकंड तो एक घंटे में 60 इंटू 60 सेकंड होंगे यानि कि 3600 सेकंड तो यहाँ पर घंटे को सेकंड में चेंज करने के लिए 3600 से गुणा कर देंगे तो यहाँ पर यह जाएगा 1000 watt इंटू 3600 सेकेंड अब watt इंटू सेकेंड होता है जूल और इसको गुणा करने से मिलेगा 3600 0000 50 यानि कि 36 लाक जूल तो 1 किलो वाट घंटा बराबर होता है 36 लाक जूल और हम इसे 36 इंटू 10 तो पावर 5 जूल भी लिखते है और दसमलोव के रूप में भी से दर्शा आए जाता है 3.6 इंटू 10 तो पावर 6 जूल मैंने इस मान को अलग-अलग रूपों में लिखा है यह कभी-कभी ऐसा होता है जब वस्तूनिष्ट प्रशन आते है अब्जेक्टिव टैप कोश्चन तो इसमें 4 ओप्शन दे दिये जाते है वहाँ पर आप देखोगे कि 36 लाख जूल कहीं नहीं लिखा रहता यह दसमलों में लिखा जाता है यह 10 तो पावर के रूप में लिखा जाता है इसलिए मैंने यह सारे मन बता दिये ताकि विकल्प में आप सही उत्तर को चुन सके तो बच्चो इस यूनिट के फॉर्मुला के आधार पर हम एक निमेरिकल प्रशन बनाते हैं एक महिला 300 जूल कारे को 5 सेकेंड में पूरा करती है तो बताओ उसने कितनी शक्ती व्य किया इस प्रशन नुसर दिया गया है महिला की द्वारा किया गया कारे डबलू बराबर 300 जूल कारे करने में लगा समय ती बराबर 5 सेकेंड महिला द्वारा व्य की गई शक्ती शक्ती का सूत्र होता है पी बराबर डेबल्यू अपॉन टी तो हम लिखेंगे 300 अपॉन 5 और यह होगा 60 वाट बच्चो जब भी प्रश्णों को हल करें तो आंकिक मान आने के बार आप उसका मात्रक जरूर लिखें क्योंकि प्रतेक भौतिक राशी की एक इकाई होती है तो हमको यहाँ पर उस भौतिक राशी की इकाई लिखना अवश्यक है प्रश्ण दो पचास के जिस द्रव्यमान का एक लड़का 30 सीड़ियां 10 सेकंड में चड़ता है यदि प्रतेक सीड़ियों की उचाई 15 सेंटीमीटर हो तो उसकी शक्ती का परिकलन करें यहाँ जी बराबर 10 मीटर प्रतीव वर्ग सेकंड दिया ही गया है प्रश्ण में तो हमको यही मान हल करते समय स्तमाल करना है लड़के का द्रव्यमान M बराबर 50 केजी है तो M G बराबर होगा 50 इंटू 10 इक्वल टू 500 केजी मीटर पर सेकंड स्क्वार तीस सीड़ियों की कूल उचाई निकालने के लिए पहले हम एक सीड़ी की उचाई निकालेंगे एक सीड़ी की उचाई 15 सेंटीमीटर है यानि की 15 अपॉन 100 मीटर होगी तो 30 सीड़ियों की उचाई 30 इंटू 15 अपॉन 100 मीटर होगी सॉल्फ करने पर हमें मिलेगा 4.50 मीटर चड़ने में लगा समय T बराबर 10 सेकंड है तो शक्ती के सूत्रे के अनुसार P बराबर होता है किया गया कार ये अपॉन समय तो हम लिखेंगे M G H अपॉन T तो P बराबर होगा 500 इंटू 4.50 अपॉन 10 सॉल्फ करेंगे तो हमें मिलेगा 225 वाट तो लड़के की शक्ती 225 वाट है 60 वाट का एक बल प्रति दिन 10 घंटे उपयोग किया जाता है बल्ब दिन में खर्च की गई उर्जा यूनिट का पराकलन करें इस प्रश्ण में दिया गया है विद्दूत बल्ब की शक्ती 60 वाट है यानि की 0.06 किलो वाट या हमने वाट को किलो वाट में कनवर्ट किया है वाट को किलो वाट में कनवर्ट करने के लिए हम इसे हजार से भाग दिये हैं और इसलिए इसका मान हुआ है 0.06 किलो वाट उप्योग किया गया समय 10 घंटा प्रश्ट में दिया गया है कि इस विद्दुद बल्ब को 10 घंटे तक जलाया जाता है अता बल्ब की खर्च की गई उर्जा यह होगी शक्ती इंटू लिया गया समय तो 0.06 किलो वाट इंटू 10 घंटे 10 घंटे 0.60 किलो वाट आर बच्चो इस प्रश्ट में विद्दुद बल्ब की शक्ती वाट में दी गई थी लेकिन हमने किलो वाट में क्यों कनवर्ट किया था क्योंकि हमको विद्दुद उर्जा का मापन यूनिट में करना था और एक यूनिट बराबर होता है एक किलो वाट घंटा इसलिए हमने वाट को यहाँ पर किलो वाट में कनवर्ट किया अगर इसमें समय सेकेंड में दिया जाता तो हम उस सेकेंड को घंटों में भी कनवर्ट करते हैं लेकिन इस प्रश्ट में डारेक्ट घंटों में ही दिया गया था इसलिए हमने घंटे को सीधे गुणा कर दिया और गुणा करने पर हमें मान मिला है 0.60 यूनिट तो बल्ब द्वारा एक दिन में 0.60 यूनिट उर्जा की खपत होगी उर्जा, एनर्जी और शक्ति यानि की पावर ये दोनों कारी से जुड़े हुए ही दो कॉंसेप्ट है और जनरली लोग इन में कन्फ्यूस हो जाते हैं और इनको आपस में मिक्स कर देते हैं अभी हमने उर्जा और शक्ति की उपर इतनी चर्चा की अब इसके अधार पर आप मुझे एक प्रश्ण का उत्तर दीजे मान लीजे, दो बच्चे हैं और इनको एक फिनिशिंग लाइन तक दोड़ना है मतलब दोनों को एक फिनिशिंग लाइन को टच करने का काम दिया जा रहा है दोनों बच्चे एक साथ दोड़ना शुरू करते हैं लेकिन एक बच्चा फिनिशिंग लाइन में पहले पहुँचता है और दूसरा बच्चा कुछ देर बाद अब इस सिती में बताईए इन दोनों में से किसकी उर्जा अधिक है यदि आप सोच रहे होंगे कि जो बच्चा पहले पहुचा उसकी उर्जा अधिक है तो आप यहाँ पर गलत है क्योंकि उर्जा कार्य करने की छमता होती है यहाँ दोनों बच्चों ने वो कार्य कर लिया दोनों बच्चे ही फिनिशिंग लाइन तक पहुच गए भले एक पहले पहुचा एक बाद ने पहुचा लेकिन दोनों ही उस फिनिशिंग लाइन तक पहुच गए इसका मतलब उन दोनों बच्चों में कार्य करने की छमता बराबर है इसलिए दोनों की उर्जा सेम होगी अब इन दोनों में से यह बताईए किसकी शक्ति अधिक होगी जैसे कि हम सूत्र से जानते हैं कि शक्ति समय के व्यूत्क्रम अनुपाति होती है कारे करने की दर को हम शक्ति कहते हैं इसलिए यहां पर जो बच्चा पहले पहुचा यानि कि उसने कम समय लिया उस कारी को करने के लिए तो उसकी शक्ती अधिक होगी और दूसरे बच्चे ने उसी कारी को करने के लिए अधिक समय लिया तो उसकी शक्ती पहले वाले की तुनला में कम होगी तो अब आप उर्जा और शक्ती में कन्फ्यूज नहीं होंगे क्योंकि आपने इस उर्जा और शक्ती के कॉंसेप्ट को अच्छी तरह से समझ लिया है